जैसा कि आपको मालूम है कि अगले आ, साल आ, भारत की आज़ादी के पचहत्तरवें साल होने वाले हैं। आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है, अभी से शुरुआत हो गई है। आ, मैं दिल्ली में हूँ तो दिल्ली में सारे मेट्रो में और, और जगहों पे, मेट्रो स्टेशंस में और जगह पे होर्डिंग्स लग गए हैं और गांधी जी की, ज़्यादातर गांधी जी की और कुछ जगहों पे गांधी जी, सरदार पटेल और इवन नेताजी की पोस्टर्स वगैरह लगाए हैं और बाकी हर जगह पे आपके ट्विटर में, फेसबुक में और सरकारी टेलीविज़न सेंटर्स में और प्रोग्राम्स हो रहे हैं बहुत बारे। तो आज़ादी का अमृत महोत्सव शुरू हो गया है। तो और ये करते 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 अगले साल जो है ये अपनी पराकाष्ठा पहुँच जाएगा। और अगले साल ही नेताजी सुभाष चंद्र बोस के 125वें साल भी है, तो नेताजी का भी जन्म दिवस अगले साल ही है, तो मतलब उनका 125वां तेईस जनवरी को और 15 अगस्त को हमारी एनिवर्सरी बनेगी आज़ादी की। तो ये दोनों, जैसा कि मैं आप लोगों को बोलता आया हूँ कि इन दोनों जो ये कोइंसिडेंसेस हो रहे हैं इकट्ठे, इनको लेकर के ना भारत का फ्रीडम स्ट्रगल और हमारी स्वतंत्रता जो संग्राम हुआ है उसमें लोगों ने क्या रोल प्ले किया है, नेताजी, महात्मा गांधी, सरदार पटेल, सभी के योगदान को याद किया जाएगा और सभी की बातचीत होगी और वो डिस्कशन वगैरह अभी से थोड़ा शुरुआत हो गई है। मैं खुद उसको, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि उसको मैं खुद उस डिस्कशन को मैं मैंने मैंने चालू कर दिया है और यही मेरा आ, मतलब जहाँ भी मैं लेक्चर देने जा रहा हूँ, अभी मैं नागपुर में हूँ, मेरे यहाँ लेक्चर दो तीन हुए थे यहाँ पे कल तक, तो मैं वही भूमिका बांध रहा हूँ कि ये अपना हमारा इस तरह का देश में माहौल है और ये तरह की स्थिति आगे बढ़ने वाली है। और कई अलग अलग खबरें आ रही हैं कि अगले साल प्रधानमंत्री नेताजी को लेकर कुछ इंपॉर्टेंट काम कर सकते हैं। हाँ, लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट काम जो मैं, जिसमें मेरा मेरी इच्छा है और आप, आपका, मेरा और आपका दोनों का इंटरेस्ट है, वो उनका नेताजी का जो मृत्यु को लेकर के उनका जो जो कंट्रोवर्सी है उसको सेटल करना, गुमनामी बाबा इशू पे हमें क्लैरिटी चाहिए और साथ में ही जो नेताजी की भूमिका इस देश को आज़ाद कराने में जो नंबर वन है वो हमारे, मेरे, आपके तीनों हमारे मुद्दे हैं जिसको हम लोग चाहते हैं कि वो सेटलमेंट उनकी होनी चाहिए। अब वो मुझे पता नहीं उसमें कितना सेटलमेंट होगा नहीं होगा, लेकिन कम से कम नेताजी का नाम और ये हमारी स्वतंत्रता संग्राम के बारे में काफ़ी बातचीत होगी। अब उसी में एक बहुत अच्छा एक डिस्कशन पॉइंट थोड़े दिन पहले कंगना रनौत ने कुछ मैसेज डाले थे, उन्होंने कुछ कंट्रोवर्सी जनरेट कर दी, उसको लेकर के वो हाईलाइट में आया है कि हमारे देश में जो पंद्रह अगस्त में आज़ादी मिली थी, तो कोई, मैंने उनकी स्टेटमेंट को देखा नहीं है ढंग से, लेकिन मुझे कोई जिस तरह से मीडिया में रिपोर्ट आई है कि भीख का वर्ड इस्तेमाल किया गया, तो उसको लेके एक कंट्रोवर्सी मतलब हुई है आज़ादी के कि पंद्रह अगस्त सन सैंतालीस को हमको आज़ादी मिली थी कि क्या मिला था और क्या कंप्लीट उसमें डोमिनियन स्टेटस की बात हो रही है। और ये इस तरह की बातें आप लोग हम लोग सुनते आए हैं करते आए हैं करके, तो मैं चाहता था कि थोड़ा सा उस पर हल्का सा प्रकाश डाल के आपको, जिनको इस बात का पूरा समझ नहीं है। आपको मैं समझा बताऊँ कि उसके मेरे विचार क्या और असलियत जो थी वो क्या थी और वो क्या पंद्रह अगस्त को हमको आज़ादी मिली थी या हमको छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को आज़ादी मिली थी, और डोमिनियन स्टेटस क्या था, ट्रांसफर ऑफ पावर क्या था उसमें, उसको लेकर के क्या कंट्रोवर्सीज हैं एंड ऑल दैट। तो मैं चाह रहा हूँ कि छोटा सा आपको एक ब्रीफ ओवरऑल आपको अ, समझाने की कोशिश करूँ। बड़ा इशू बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, बड़ा कॉम्प्लेक्स है, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ। देखिए, पहली बात तो ये सवाल ये उठता है, पंद्रह अगस्त सन सैंतालीस को हमको क्या मिला था। देखिए, पंद्रह अगस्त सन सैंतालीस को हमको मिला था डोमिनियन स्टेटस। अंग्रेजों ने अपनी, हमारी जो उनकी पार्लियामेंट है वो हमारी ही पार्लियामेंट थी कि इंडिपेंडेंस से पहले वही हमारे को चलाते थे। हमारी मदर पार्लियामेंट है, भारत की पार्लियामेंट जो है वो इंग्लैंड के मॉडल को फॉलो करती है, वेस्टमिंस्टर मॉडल को। और वही इंग्लैंड की पार्लियामेंट में इंडिया इंडिपेंडेंस बिल पास हुआ और उसी की उसी बिल के में उन्होंने उन्होंने ऑथोराइज किया इंग्लैंड के राजा किंग जॉर्ज सिक्स ने कि वो हम दो डोमिनियन यहाँ बनाएँगे, भारत और पाकिस्तान, और उनको हम कॉमनवेल्थ के अंदर या उनको ब्रिटिश एम्पायर के अंदर में हम उनको इंडिपेंडेंस देते हैं करके। अब उसमें मेन मुद्दा ये है, तो आपको सवाल पहला अगर पूछा जाए कि भारत को सन पैंतालीस सैंतालीस में आ, क्या मिला था, तो आपको डोमिनियन स्टेटस मिला था। तो डोमिनियन स्टेटस जो है वो कंप्लीट इंडिपेंडेंस नहीं थी, आप अंग्रेजों के अंदर उनका आप डोमिनियन मान सकते हैं। जैसे आपके ऑस्ट्रेलिया में अभी भी डोमिनियन का वहाँ पे असर है, न्यूजीलैंड के अंदर है, कनाडा में है। को इंग्लैंड के राजा को अपना राजा मानते हैं, इंग्लैंड की रानी को अपना अपनी अपनी रानी मानते हैं। उनका उनका जो मनार्क है उनका भी मनार्क है, और उनके अभी भी उनसे रिश्ते हैं, उनके उनके देश के झंडे में अभी भी यूनियन जैक लगा हुआ है करके। तो भारत में एक बहुत बड़ी एक आपको मालूम है फ्रीडम स्ट्रगल में एक पहले शुरुआत में जो हमारी फ्रीडम स्ट्रगल का जो ध्येय था, जो उसका एम था, पहले हम लोग डोमिनियन स्टेटस के लिए ही लड़ रहे थे शुरुआत के दौर पे। लेकिन बाद में जब से बाल गंगाधर तिलक ने पूर्ण स्वराज का नारा दिया कि हम लोग नहीं, हमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए, और उसके बाद से कांग्रेस में जो नए यंग लीडर थे उस ज़माने में, सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू, ये लोग पूर्ण स्वराज के फेवर में थे। लेकिन गांधी जी जो थे वो पूर्ण स्वराज के फेवर में नहीं थे। लेकिन उन्नीस सौ छब्बीस उनतीस में लाहौर में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था बड़ा मशहूर, जिसमें उन्होंने पूर्ण स्वराज को हमारा जो फ्रीडम स्ट्रगल का जो ध्येय है, हमारा जो उसका गोल है, उसको एक्सेप्ट कर लिया गया। तो जो मेरी समझ है कि मेरा सब्जेक्ट, जो मेरी रिसर्च है वो फ्रीडम स्ट्रगल के बारे में इतनी नहीं है। मेरा फोकस आपको पता है कि नेताजी की डेथ के ऊपर है, लेकिन थोड़े थोड़े मुद्दे जो उनसे जुड़े हुए तो वो हल्के से मैंने स्टडी किए हैं। आने वाले समय में मेरा दोस्त चंद्रचूर घोष आपको इसके बारे में ज़्यादा बताएगा, लेकिन फिलहाल ये है कि सुभाष बोस, नेहरू और इन लोगों की वजह से गांधी को ज़रा प्रेशर डाल डूल करके उन्होंने उसमें वो मनवा लिया, लेकिन बाद में गांधी जी ने अपना व्यू चेंज कर दिया था। और सबसे हैरानी की बात यह है कि शुरुआत के दौर में जब पंडित जी भी खुद इसके खिलाफ में थे कि उनको भी चाहते थे पूर्ण स्वराज मिले और ये बात हुई है, लेकिन जैसे ही सन सैंतालीस का दौर आया और भारत को ब्रिटिश सरकार ने छोड़ने का मन बनाया, क्योंकि वो छोड़ने का मन बनाने का भी कारण ये था कि अंग्रेज हमारे देश पर राज कर रहे थे हमारी ही फौज को इस्तेमाल करके। हमारे ही लोग उनकी फौज में थे, हमारे लोग उनकी पुलिस में थे, हमारे लोग उनकी इंटेलिजेंस में थे। उस मशीनरी से, और खासकर जो हमारी फौज है वो ब्रिटिश इंडियन आर्मी, उसकी वजह से उन्होंने पूरा एम्पायर को चला रखा था। और नेताजी की वजह से वो एम्पायर जो है उनका, वो जो फौज थी वो उनके खिलाफ हो गई। और इस चीज़ को वो जब लाल किले में आईएनए के लोगों के सोल्जर्स के ट्रायल जो हैं, इसको लेकर के देश के अंदर एक बहुत बड़ी लहर, मतलब रोष हुआ, लोग बहुत नाराज हुए। और उसी टाइम पे कांग्रेस ने इसका पूरा फायदा उठाया, जबकि कांग्रेस उनके खिलाफ में थी। कांग्रेस सेकेंड वर्ल्ड वॉर में सारे कांग्रेस के नेताओं का विचार था कि उनका सपोर्ट जो था वो विंस्टन चर्चिल की सरकार को था, आ, उनको उनका सपोर्ट एक्सिस पावर्स को नहीं था। वो कुछ करना भी नहीं चाहते थे, लेकिन नेताजी की वजह से उनको करना पड़ा। वो भारत छोड़ो आंदोलन नाम का कुछ हुआ था, लेकिन वो खत्म हो गया आपका बहुत कम समय में। तो एनी हाउ वो जब क्योंकि लेकिन वो खिलाफ में तो थे, उनको वैसे भी उनको वायलेंस, हिंसा के बिल्कुल खिलाफ में थे कांग्रेस के नेता, खासकर कोई भी आप हिंसा जो है अंग्रेजों के खिलाफ मत करें। हाँ, अगर अंग्रेज हिंसा करते हैं जापान में तो वो ठीक है, लेकिन आप नहीं करेंगे अंग्रेजों के खिलाफ में हिंसा। तो ये कांग्रेस की जो जो गांधीवादी जो हिंसा है ये वो है कि आप सेलेक्टिव हैं, आप अंग्रेजों के खिलाफ हिंसा नहीं करेंगे, लेकिन अंग्रेज आकर के अगर किसी दूसरी कंट्री में लोगों को मारते हैं तो वो ठीक है, उसमें कोई टेंशन नहीं है। वो एक अलग मुद्दा है। लेकिन कांग्रेस ने इसका पूरा इसका पॉलिटिकल इस्तेमाल किया इस पूरे मुद्दे का, आईएनए वाले का, और उन्होंने अपनी सुपरमेसी जो है, कांग्रेस जो 1942 के बाद बिल्कुल एक मरी हुई ऑर्गेनाइजेशन हो गई थी, उसको जिंदा करा। उन्होंने नेताजी के नाम पे फंड इकट्ठे किए, आईएनए के नाम पे वो पैसा इकट्ठा किया बहुत सारा। और लोगों ने, इवन जो लोग फौज में थे, फौजियों ने, फिल्म वालों ने, आम जनता ने, हिंदू महासभा के लोगों ने, सभी लोगों ने पैसा दिया। वो ऐसा दौर आया था कि सारे देश में लोग हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सारे एक हो गए थे सुभाष बोस के नेताजी के नाम पे। तो कांग्रेस ने उसका पूरा फायदा उठाया। उनकी कोशिश थी कि मुस्लिम लीग को साइडलाइन किया जाए, क्योंकि सन छियालीस में अ, मुझे एग्जैक्टली समय याद नहीं, पैंतालीस के आखिर में या सन छियालीस की शुरुआत में इलेक्शन होने थे, और उसी इलेक्शन से निर्धारित होना था कि भारत का भविष्य क्या होगा, आज़ादी कैसे मिलेगी, क्या होगा करके। तो कांग्रेस को मुद्दा मिला और उन्होंने इस चीज़ को पूरा एक्सप्लॉइट किया, और उसी वजह से इंटरिम सरकार जो बनी है 1946 में, उसके प्रधानमंत्री पंडित नेहरू बन गए। और ये लोग सन छियालीस में बातें करते थे कि लाल किले से आई आवाज़, सहगल ढिल्लन शाहनवाज, इंकलाब जिंदाबाद। लेकिन बाद में जाके ये जब जैसे ही इनको इंटरिम गवर्नमेंट हाथ में लगी, ये सब भूल भाल गए और इन्होंने अंग्रेजों की लाइन को लेना शुरू कर दिया। इवेंचुअली अंग्रेजों ने ट्रांसफर ऑफ पावर किया, इनको पावर, इनके सत्ता इनके हाथ सौंप दी। उनके लिए इनको सत्ता देना अच्छा था, क्योंकि आफ्टर ऑल पंडित जी की, सरदार पटेल की, महात्मा गांधी की अंग्रेजों से कोई दुश्मनी नहीं थी। उनके साथ में बैठ के चाय पानी पीते थे तो कोई उनको, लेकिन सुभाष बोस से उनकी दुश्मनी थी। तो उनके भी इंटरेस्ट में था कि ऐसे लोगों को ताकत दी जाए जो उनके दुश्मन ना हो और कल को फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम होती है तो उनके संबंध भारत से अच्छे बने रहे। कल को अगर रूस में, क्योंकि उस टाइम सबसे बड़ा खतरा ये था कि रूस में जो बहुत बड़ा एक महाशक्ति बन के निकल रहा था और सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद में उनको लगा था कि कल को फ्यूचर में और प्रॉब्लम हो सकती है, थर्ड वर्ल्ड वॉर हो सकती है और रूस का काउंटर करना पड़ेगा, तो उसके लिए भारत की बहुत बड़ी भूमिका थी। इनफैक्ट भारत की और जिस स्थान को पाकिस्तान अब कहा जाता है उसकी बहुत बड़ी भूमिका थी। तो ये भी एक बहुत बड़ा फैक्टर था कि रूस के खतरे की वजह से पाकिस्तान को क्रिएट करना उनके इंग्लैंड के फेवर में था। तो ये बात बनी और उन्होंने उनको ट्रांसफर पावर करी, ये लोग पावर में आए नेताजी के मतलब स्ट्रगल के बेसिस पे, लेकिन पावर में आने के बाद में इन्होंने मतलब अंग्रेजों के हिसाब से ट्रांसफर पावर को लिया। और 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस का दिन इसलिए चुना गया था क्योंकि 15 अगस्त 1945 को दो साल पहले सुभाष चंद्र बोस और जापानियों ने अपनी हार उनकी हुई थी, उन्होंने जापान ने सरेंडर अनाउंस कर दिया था। तो उसी डेट को चुना गया। माउंटबेटन जो जिन्होंने सुप्रीम एलाइड कमांडर जो थे साउथ ईस्ट एशिया में सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, जिन्होंने आप कह सकते हैं कि उन्हीं की कमांड के अंदर नेताजी की और जापान की हार हुई थी, उसी व्यक्ति को इन लोगों ने भारत का पहला गवर्नर जनरल बना दिया। और उसने भी चुन चुन करके वही डेट उन्होंने बना करके दी कि हम 15 अगस्त सन सैंतालीस को इस देश को हम छोड़ के जाएंगे। गांधी जी, ये बहुत बात बहुत लोगों को नहीं पता कि महात्मा गांधी चाहते थे कि आज़ाद भारत के झंडे में यूनियन जैक लगना चाहिए, जैसे आपके कनाडा के झंडे में है और आपके न्यूजीलैंड के झंडे में है, आपके ऑस्ट्रेलिया के झंडे में। तो वो चाहते थे कि भारत के तिरंगे में भी एक यूनियन जैक लगना चाहिए, लेकिन मेरे ख्याल से कांग्रेस के नेता उसके खिलाफ हो गए और ये बात अटक गई। लेकिन अगर जो आदमी पक्का गांधीवादी, अगर आप उससे पूछ लोगे, वो तो यूनियन जैक के फेवर में था और गांधी जी यूनियन जैक के फेवर में थे। ये अपने आप में आपको दर्शाया कि कितनी वहाँ पे घटिया हरकतें उस जमाने में हुई हैं, किस तरह की, मतलब आपको आज आप उस बारे में आप सोचेंगे तो आपका खून खौल जाएगा कि इस तरह की बातें उस जमाने में होती थी। और हमें इन बातों के बारे में आज आज़ादी का महोत्सव जो मना रहे हैं इसमें कोई इन बातों को नहीं कर रहा। आज़ादी आपको जो इंडी वो डोमिनियन स्टेटस जो आपको मिला, उसमें सबसे बड़ी बात जो सवाल अब जो मैं आते हैं मीन में कि क्या भारत कंप्लीटली आज़ाद था? नहीं जी, आपके विंस्टन चर्चिल का लेटर मैंने पोस्ट थोड़े दिन पहले किया था ट्विटर में और फेसबुक में, उसने ही अपने लेटर में लिखा कि कौन सी इंडिपेंडेंस की बात कर रहे हो, ये तो राजा के नाम पे शपथ लोग लेंगे ये लोग। और वही हुआ, 15 अगस्त सन सैंतालीस को राजा इंग्लैंड के राजा के नाम की शपथ लेकर के वो गवर्नमेंट बनी है। इंग्लैंड का राजा हमारा राजा था। ये बहुत लोगों को ये जानकारी नहीं है कि सन सैंतालीस से लेकर के सन पचास तक भारत का हेड ऑफ द स्टेट, जिसे आज के ज़माने में हमारे हेड ऑफ स्टेट हमारे राष्ट्रपति महोदय हैं, 1950 तक आपका head of the state England का राजा था। ये बात लोगों को नहीं पता इस बात के बारे में। और आप उनके अंडर में थे, आपकी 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 मिलिट्री मेरे ख्याल से उनचास अड़तालीस उनचास तक उनका ही आर्मी चीफ उनका अंग्रेजी था हमारे यहाँ पे, हमारा नेवी का चीफ अंग्रेज था, हमारा हमारा एयरफोर्स का चीफ अंग्रेज था। तो ये तो कोई अगर आपसे सवाल पूछे कि क्या उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत को पूर्ण स्वराज मिला था, बिल्कुल जी बिल्कुल नहीं मिला था, आपको डोमिनियन स्टेटस मिला था। अंग्रेजों ने आप पे पूरा कंट्रोल कर रखा था।
और अगर कोई इस बात का दावा करता है कि नहीं हमको कंप्लीट इंडिपेंडेंस मिली तो गलत गलत बात बोल रहा है। और उसी में एक अम, अम, कई लोगों ने ये बात बोली है कि यार इसमें कोई नई बात नहीं है, ये तो हमको मालूम है, ये तो ये तो किताबों में पढ़ा है। कई लोगों ने इसको इस तरह से देख लिया कि तो बहुत आप जो बात बोल रहे हैं कि डोमिनियन स्टेटस था और इंग्लैंड का राजा हमारा राजा था, ये तो नई बात नहीं है, हम सबको मालूम है। नहीं, ऐसा नहीं है। मैं दिल्ली का पैदा हुआ हूँ, मैं पॉलिटिकल साइंस में एमए किया, मैं आपको अभी बता रहा हूँ। आप जाकर के अपने दस लोगों से पूछ लीजिए और उनसे ये सवाल पूछिए कि उन्नीस में आपका हेड ऑफ द गवर्नमेंट यहाँ पे हेड ऑफ द स्टेट कौन था भारत के अंदर, आपको कोई नहीं बता पाएगा सीधा आंसर, किंग जॉर्ज सिक्स्थ, वो आपके हेड ऑफ द स्टेट थे 1950 तक, जब तक आपका संविधान लागू नहीं हो गया था इस देश में। तो दूसरा सवाल जो लोग पूछते हैं, हाँ, दूसरी बात इसमें इंपॉर्टेंट ये भी है कि अगर आप टर्मिनोलॉजी देखें, अगर आज जो पुरानी किताबें आप देखें, तब जो आज़ादी के बाद मतलब ट्रांसफर ऑफ पावर के बाद पचास के दशक में और बाद में जो किताबें लिखी गई या जो पॉपुलर प्रोपागेंडा जो यहाँ पे चला है और जिस तरह की बातें लोग खासकर कांग्रेसी करते थे और उसके बाद में फिल्मों में डिपिक्शन होता था। मुझे याद है कि आप देखिए, आपको मिलेगा यूट्यूब में, बड़ा अच्छा गाना है, वो दिलीप कुमार है, फिल्म थी लीडर, वो गाना गा रहे हैं कांग्रेसी टोपियां पहन करके कि वो अपनी आज़ादी को हम गवा सकते नहीं, सर झुका सकते हैं लेकिन सर कटा सकते नहीं, ऐसा कुछ गाना करके। तो वो आपको उसमें देख करके और और चीज़ों को देख करके ना एक आपको एक फीलिंग आएगी कि हम लोग बार बार ये नैरेटिव में बोला कि, कि भारत ने स्वतंत्रता जीती है, हमने अंग्रेजों को भगा दिया हिंसा से, ये एक नैरेटिव निकल के आता है। मौलाना आज़ाद की किताब का नाम था इंडिया विंस फ्रीडम। तो आप गूगल सर्च कीजिए तो इंडिया की जो हमारी सैंतालीस में हमको डोमिनियन स्टेटस मिला है उसको इन्होंने ब्रांड किया है India win freedom, win word use कर रहे हैं हर जगह जगह। लेकिन रियलिटी ये है कि वो विन नहीं है, क्योंकि आप जो उस जमाने की आप ब्रिटिश पार्लियामेंट की जो स्टेटमेंट्स हैं आप वो पढ़ेंगे, इंडियन इंडिपेंडेंस बिल को लेकर डिस्कशन जो हुई है या जो ऑथेंटिक रिकॉर्ड्स हैं आप उनको देखेंगे अंग्रेजों के हिसाब से कि चर्चिल क्या बोलता है, क्लेमेंट एटली क्या बोलता है, वहां पे हर जगह वर्ड ग्रांट है। आपको इंडिपेंडेंस या ग्रांट हुई थी, तो विन वाली बात को निकाल दें, आपको विन नहीं हुआ था, आपको ग्रांट हुआ था। आपको अब ग्रांट को भीख कहते हैं या आप अपने तो आप अपने उसकी हिंदी की डिक्शनरी खोल के देख लो कि ग्रांट का मतलब क्या होता है। ग्रांट का मतलब विन नहीं होता है, विन नहीं किया आप लोगों ने, आपको ग्रांट हुई है। तो ये क्वेश्चन आपका वहां सेटल हो गया। और उसके अंदर भी आ, आ, आगे का सवाल जो बहुत इंपॉर्टेंट है, लोग पूछते हैं कि चलो मान लिया उन्नीस सौ सैंतालीस में आपको इंडिपेंडेंस नहीं मिली, लेकिन 1950 में तो हमको इंडिपेंडेंस मिल गई, हमारे देश का संविधान लागू हो गया, हमारे देश के राष्ट्रपति हो गए, तो इंग्लैंड का राजा हमारा राजा नहीं है। आ, अगर आप मुझसे सवाल पूछेंगे कि आपका क्या मानना है, हाँ मैं मानूंगा अभी मैं इस देश का नागरिक हूँ, मेरे पास मेरे पास आधार कार्ड है, मैं भारत का नागरिक हूँ, मेरी मेरी पार्लियामेंट है दिल्ली में, हमारी पार्लियामेंट सुप्रीम है, मेरा कॉन्स्टिट्यूशन बोलता है सॉवरन है, हमारे प्रधानमंत्री जो हैं वो देश के सारे निर्णय लेते हैं, अभी लेते हैं, पहले भी थे, चाहे मनमोहन सिंह जी हों, इंदिरा गांधी जी हों, पंडित जी हों, वो सॉवरन थे, वो हम लोग एक सॉवरन सरकार को लीड कर रहे थे, ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बोलता है और मैं इस देश का नागरिक हूँ, मैं कॉन्स्टिट्यूशन को पूरा मानता हूँ। तो हाँ मैं ये बोलूंगा कि हाँ हम सैंतालीस के पचास के बाद से हम लोग सॉवरन हैं और हमारी इंडिपेंडेंस कंप्लीट है और सब कुछ, हमें कोई हमारा कोई पास्ट का कनेक्शन अब नहीं रहा करके।
लेकिन दो चार इशू हैं जिनको हाईलाइट करना बहुत जरूरी है। पहला इशू ये है कि पंडित जी और बाकी लोग कॉमनवेल्थ में ज्वाइन करने के फेवर में नहीं थे। मैं पंडित जी की बात कर रहा हूँ, सुभाष बोस तो वैसे भी खिलाफ थे इन चीज़ों के। उन्नीस सौ उनचास में कुछ सीक्रेट मीटिंग्स हुई हैं, सैंतालीस के बाद में, अड़तालीस उनचास वगैरह में, उसमें सीक्रेट मीटिंग्स हुई हैं लंदन में, इंग्लैंड के प्राइम मिनिस्टर के घर में, और भारत ने वहां जाकर के, पंडित जी वहां गए, हम लोगों ने कॉमनवेल्थ को ज्वाइन करने का फैसला लिया। कॉमनवेल्थ में ज्वाइन करना अपने आप में कोई बुरी बात, मुझे अगर आप पूछेंगे आज के ज़माने में अच्छी बात है, मुझे कोई खुंदक नहीं है इंग्लैंड से आज में, क्योंकि मैं इतिहास की निगाह में आपको एक, एक ऐतिहासिक बात बोल रहा हूँ। आज के रिश्ते और हैं, आपका आज का इंग्लैंड और पहले का इंग्लैंड अलग बात है। कॉमनवेल्थ से हमको फायदे पहुंचते हैं, हमें नुकसान नहीं है। लेकिन एक विचार सोचने की बात है कि कॉमनवेल्थ बेसिकली गुलामों का टोला है, जो पुराने गुलाम थे उनका एक, एक ग्रुप बना करके हम लोगों को वहां डाल दिया गया। और इस बात में बहुत देश में रोष था और लोग नहीं चाहते थे कि भारत इतना ज़बरदस्त, हम लोगों ने उनसे अंग्रेजों के, हमने उनसे, उन्होंने हमको इतना, हमको इतना तंग किया, 200 साल तक हमारे को लूटा खसोटा, तो उसके हम क्यों ग्रुप में क्यों जा रहे हैं। तो लोगों ने वो मना किया था, लेकिन हम लोग ज्वाइन कर गए। तो उसमें मुद्दा एक पहला निकल के आता है कि सूचना के अधिकार में उनसे पूछा गया कि कॉमनवेल्थ में ज्वाइन करने के रिकॉर्ड दिए जाए, तो वो आंसर सरकार ने दिया है अभी मनमोहन सिंह के टाइम में सूचना के अधिकार में कि कॉमनवेल्थ ज्वाइन करने के रिकॉर्ड अवेलेबल नहीं है। तो पहली बात तो ये सवाल पूछा जाए कि भैया कॉमनवेल्थ के रिकॉर्ड कहाँ है, आप तो ये बताओ, क्योंकि उन्होंने आंसर दिया कि ना उनके पास में है, ना हमारे हाई कमीशन लंदन के पास में है, और ना हमको पता है कि वो रिकॉर्ड कहाँ पर है। तो सोचिए ये आंसर दिया गया। दूसरा, दूसरा इशू जो है वो लिंक होके आता है, वो उसका लिंक नेताजी गुमनामी बाबा केस से है। तो उन्होंने कुछ सवाल खड़े किए थे, उसमें से एक सवाल उन्होंने खड़ा किया था, उन्होंने एक, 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 उन्होंने एक एलिगेशन लगाया था कि अंग्रेजों, जब ट्रांसफर ऑफ पावर हुआ है उसमें बहुत सी सीक्रेट क्लॉजेज थी, प्रोटोकॉल थे, सीक्रेट थी। कुछ लोगों ने उसको, और उसके अधीन एक प्रोटोकॉल ये था कि वो सुभाष बोस नेताजी को, गुमनामी बाबा को, अगर वो उनके हत्थे चढ़ते हैं तो वो अंग्रेजों के हवाले करेंगे या उनके ऊपर, उनके ऊपर कोई वॉर क्राइम्स का ट्रायल चलाया जाएगा, व्हाटएवर, ऐसा कुछ करके उन्होंने बात बोली थी। इस बात को शुरुआत करने वाले गुमनामी बाबा थे। पहले उन्हीं के कोरस्पॉन्डेंस में, मतलब उन्होंने वर्बली बोला है, बाद में उनके मुंह से बोला गया, इनडायरेक्टली वो गवर्नमेंट के रिकॉर्ड पर आ चुका है। हम लोगों ने सूचना के अधिकार में वो एक लेटर ऑब्टेन किया था जो गुमनामी बाबा से मिलने के बाद में एक पुराने कांग्रेसी नेता और अतुल सेन ने प्रधानमंत्री नेहरू को लिखा था चिट्ठी। वो चिट्ठी अवेलेबल है हमारी किताब में, चंद्रचूड़ की मेरी में आपको चिट्ठी मिल जाएगी वो। तो वो प्रधानमंत्री ऑफिस से हम लोगों ने सूचना के अधिकार में वो हमने वो पीएमओ की चिट्ठी हमने ली है, तो उसमें कोई उसमें मेंशन किया हुआ है कि देखो कोई सीक्रेट प्रोटोकॉल है जिसके अधीन आप नेताजी को उनके हवाले करने वाले हैं। क्या एनी how इसको लेकर के बहुत कंट्रोवर्सी हुई है और यही बातों को लेकर के लोग अलग अलग बातें करते आए हैं। आ, सरकार ने कभी इस बात को नहीं बोला, जबकि ये एलिगेशन पब्लिकली लगा करते थे। मैंने एक पुरानी हिंदुस्तान टाइम्स की क्लिपिंग पोस्ट की थी जिसमें एक नेताजी के बॉडीगार्ड ने खोसला कमीशन में 1972 में आकर के ये क्लेम किया था कि इन लोगों ने, कांग्रेस के बड़े नेताओं ने अंग्रेजों के साथ में कोई समझौता किया गुप्त।
कायदे से सरकार को इस बात पे स्टेटमेंट देनी चाहिए थी और ये डिस्प्यूट को ख़त्म कर देना चाहिए था कि हमारा कोई सीक्रेट प्रोटोकॉल नहीं है, देश आपका जैसे हुआ आपके सामने transfer of power Gandhi ji के चिन्हों ने किया था और हम लोग तो झूठ बोलते नहीं है, गांधी जी सच बोलते थे, हम भी सच बोलते हैं, तो ये आपके सामने सब रिकॉर्ड है, ये सब आपको चेक कर लीजिए। ऐसा काम उन्होंने कभी नहीं किया, किसी को नहीं बताया कि क्या कहानी हुई है। और बड़े शर्म की बात यह है कि 2015 के बाद इंग्लैंड साइड से, इंग्लैंड के वहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंट डीक्लासीफाई होते हैं जो मेरे हाथ लगे पहले, और वहाँ पे देख करके हमको पहली बार एक कंफर्मेशन मिलती है इंग्लैंड के साइड से, ब्रिटेन के ग्रेट ब्रिटेन के साइड से कि हाँ, ट्रांसफर ऑफ पावर के अंदर सीक्रेट प्रोटोकॉल थे। तो ये कंफर्मेशन हो गया है कि ट्रांसफर ऑफ पावर में सीक्रेट प्रोटोकॉल थे, और ये कंफर्मेशन भारत सरकार जो दुनिया भर में सत्य और अहिंसा का डंका बजाती है, वहाँ से जवाब नहीं आया है। ये हमको आंसर मिला है, ये इस बात का पता हमको चला है ब्रिटेन की सरकार के द्वारा कि हाँ सीक्रेट प्रोटोकॉल थे। और एक सीक्रेट प्रोटोकॉल को कंफर्म कर दिया गया, वो प्रोटोकॉल था कि आप इस कंट्री में एक सिक्योरिटी लियाजन ऑफिसर, इंटेलिजेंस का एक ऑफिस खोलेंगे, और वो ऑफिस खोला गया। और उस ऑफिस को आप आप सुन के हैरान हो जाएंगे, 1968 तक देश में चलाया गया। सीक्रेट प्रोटोकॉल था, सीक्रेट ऑफिस दिल्ली में एक ब्रिटिश इंटेलिजेंस का ऑफिस खुला हुआ था, किसी को उसकी जानकारी नहीं थी। और हमारे देश के जो इंटेलिजेंस ब्यूरो के जो ये लोग थे, उनके डायरेक्टर जो थे, वो उसको जाके रिपोर्ट किया करते थे। ना केवल रिपोर्ट करते थे, उनको अपनी खबरें दिया करते थे देश के देश के बारे में। तो इन लोगों को शर्म नहीं आई कि आज़ादी के बाद, इंडिपेंडेंस के बाद में अपने मालिकों को खबरें दे रहे हैं ये लोग 68 तक। तो ये कौन सा ट्रांसफर ऑफ पावर हुआ था और ये कौन सी इंडिपेंडेंस आपको मिली थी, आप ये बताइए। उसी के दौरान उसी जो ये जो जो सिक्योरिटी लिएजन ऑफिसर जो खोला गया था, उसी सिक्योरिटी लिएजन ऑफिसर को इन्होंने नेताजी पर जासूसी कर करके, उनके परिवार और उनके लोगों पर जासूसी करके ये लोग खबरें वहां पहुंचाया करते थे। उसका भी रिकॉर्ड क्लियर मिल गया। तो मतलब आप देश आपका आज़ाद हो गया है और आप आज़ादी के बाद में अपने लोगों पर जासूसी करके उसकी खबर अपने मालिकों को पहुंचाते हैं लंदन में। तो ये जरा मुझे कोई समझाए कि अगर आपको पूर्ण स्वराज मिल गया है सन 50 में, तो ये क्या चीज़ है, ये कौन सी, ये क्या बला है, ये क्या है? तो किसी ने वो आंसर दिया नहीं। मैंने इंटेलिजेंस ब्यूरो पे आरटीआई लगाया था, मैंने सूचना के अधिकार में, उन्होंने मुझे मना कर दी कि हम लोग तो इसमें कोई, हमारा कोई सूचना के अधिकार को हम नहीं मानते। अब मैं क्या करूं, कोई पार्लियामेंट में सवाल उठाता नहीं है, मेन स्ट्रीम मीडिया के अंदर इतना लंबा समय नहीं होता, बाइट देनी पड़ती है पाँच दो दो मिनट की जल्दी में, वहाँ ये डिस्कशन नहीं हो पाती। मैं भी शायद इतना अच्छा नहीं बोल सकता, मुझे भी बोलने में टाइम चाहिए, मैं भी पंद्रह बीस मिनट बोलता हूँ तो अपने आ, मेरा तब मेरा मूड बनता है अच्छा बोलने का। तो अनफॉर्चुनेटली मेन स्ट्रीम मीडिया में हम लोग हाईलाइट नहीं कर पाए। हाँ, प्रिंट के अंदर ये खबरें जरूर आई थी और वो मेरा ही नाम था उसमें, टाइम्स ऑफ इंडिया में फ्रंट पेज में खबर डली थी जब ये सिक्योरिटी लिएजन ऑफिसर की बात हुई है, इंडिया टुडे में खबर आई है और जगह आई थी। अब उसमें परेशानी की हैरानी की बात यह है कि जो बीजेपी की सरकार जो देश पर राज कर रही है, इन्होंने इसका कोई जवाब नहीं दिया।
वैसे तो ये बीजेपी वाले दुनिया जहान भर की चीज़ों पर ये अपना कमेंट देते रहते हैं, इन्होंने अपना मुंह इस पर नहीं खोला। और इन्होंने मुंह नहीं खोला क्योंकि प्रॉब्लम अब ये हो गई है कि भाजपा को, सरकार को भी लगता है कि महात्मा गांधी का नाम जपने से फायदा है, क्योंकि गांधी जी का नाम अमेरिका यूरोप में चलता है, सुभाष बोस का नाम चलेगा नहीं कहीं और पे, और सभी ने अपने बच्चे वहीं सेटल करने अमेरिका यूरोप में, तो क्यों बेकार में पंगा लिया जाए। तो कहने को तो ये लोग इंडिया अपने गवर्नमेंट में पावर में आने से पहले बड़ी बड़ी बातें करते हैं, लेकिन पावर में आने के बाद में ये लोग भी महात्मा गांधी का डंका बजा रहे हैं और सारे फैक्ट्स को इग्नोर कर रहे हैं कि स्वतंत्रता के बारे में, आज़ादी के बारे में, ट्रांसफर ऑफ पावर के बारे में बहुत से लोचे हैं जिनको क्लियर करना इस देश के लिए बहुत जरूरी है और अगला साल वो डिस्कशन करने का टाइम हमारे पास में आ गया है। एक और चीज आपको मैंने पहले बताया कि सैंतालीस के बाद में आपकी आर्मी, नेवी और एयरफोर्स के हेड अंग्रेज थे। अब आप कह रहे हैं कि पचास में आपको देश आज़ाद हो गया, आपका राष्ट्रपति आपका देश का head of the government, head of the state हो गया। इनफैक्ट एक क्लिपिंग मेरे दोस्त ने एक ट्विटर में, फेसबुक में डाली थी और वो मैंने शेयर भी की थी, और उसमें मैंने वो दिखाया था कि इंग्लैंड के राजा का जन्मदिन भारत में, आज़ाद भारत में मनाते थे, और हमारे राष्ट्रपति महोदय जो है ना, उनके जन्मदिन पे इंग्लैंड के राजा के वो उनकी हाई कमीशन में गए थे करके। तो ये भी सोचने वाली बात है कि भी क्या है। एनी how, जो सबसे ज़्यादा सस्पिशियस बात, एक तो ये एसएलओ वाली सिक्योरिटी लिएजन ऑफिसर कि उन्नीस सौ अड़सठ तक अंग्रेज का इंटेलिजेंस नेटवर्क यहाँ पे था और आप उनको चुपचाप से आईबी वाले उनको रिपोर्ट, आईबी डायरेक्टर उनको रिपोर्ट करते थे। और जो खराब बात यह है वो कि आपका उन्नीस सौ चौवन पचपन तक अंग्रेज आपके एयरफोर्स के हेड थे आपके। अंग्रेज का मेरा मतलब मैं एंग्लो इंडियंस की बात नहीं कर रहा हूँ, वो तो हमारे अपने लोग हैं, जो यहाँ का है वो यहाँ का है, वो चाहे वो कोई भी हो। वो लोग जो अंग्रेज थे, जो यहाँ एयरफोर्स के चीफ थे और रिटायरमेंट के बाद में इंग्लैंड चले गए और आप उनको पेंशन दे रहे हैं उसके बाद में। और आपकी नेवी, हमारी नेवी उन्नीस सौ अट्ठावन तक उसका ये जो चीफ था वो अंग्रेज था। मेरी बात को मारो गोली, आप गूगल है, आप जाकर के भारतीय नेवी की वेबसाइट पर जाइए, भारतीय वायुसेना की वेबसाइट पर जाइए, आप उसमें फॉर्मर चीफ्स की लिस्ट देख लीजिए कि उसके फॉर्मर चीफ कौन थे। आपको दिखाई देगा चौवन तक आपका इंग्लैंड अंग्रेज आपका एयरफोर्स चीफ था, अट्ठावन तक आपका नेवी का चीफ आपका अंग्रेज था। तो ये बात कोई ना कोई हमको समझाए कि अगर आपको ट्रांसफर ऑफ पावर में कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई सीक्रेट प्रोटोकॉल नहीं है, कोई, तो ये एसएलओ क्या चीज़ है? और अगर आज़ादी मिल चुकी है और पचास में हम लोग रिपब्लिक हो गए, हमारा कोई कनेक्शन नहीं है, तो ये कौन से प्रोटोकॉल के अंतर्गत आप लोगों ने अंग्रेजों को अपनी फौज में और इंटेलिजेंस में आप लोगों ने उनको उनकी उनकी कमांड पे आप चलते थे? फिर आप सवाल पूछते हैं कि साहब नेताजी जिंदा थे तो नेताजी बाहर क्यों नहीं आए? <laughs> नेताजी बाहर कैसे आएंगे? आपकी पूरी मशीनरी अंग्रेजों के हाथ में, आप लोगों ने नेशनल इंटरेस्ट को कॉम्प्रोमाइज किया है।
तो एनी ये एक बहुत लंबा चौड़ा बड़ा इशू है और बड़ा मुश्किल है समझाना इसको, लेकिन मेरे को लगा कि आपको मैं ज़रा पाँच दस मिनट में हल्का सा इसमें ओवरव्यू दूँ। आने वाले समय में इस पे और डिस्कशन डिबेट होनी चाहिए। और बड़ी खुशी की बात है कि कंगना रनौत की स्टेटमेंट, मुझे पता नहीं स्टेटमेंट उन्होंने पूरी क्या दी, लेकिन उसकी वजह से थोड़ी सी डिबेट इसको लेकर के हुई थी और इसको लेकर के ट्विटर फेसबुक में काफ़ी बवाल मचा था। मैंने भी कुछ किए थे, मेरे भी लोगों ने काफ़ी ट्विटर वगैरह देखे। मेरे को लगा उस कॉन्टेक्स्ट में ज़रा आप लोगों से थोड़ा बातचीत करके आपको थोड़ा सा इसके बारे में थोड़ा सा तरीके से बताया जाए कि ये इशू है और इसको आप ध्यान में रखिए। आने वाले समय में देखते हैं कि हम लोग इसमें और डिस्कशन और डिबेट कर सकते हैं तो हम लोग करेंगे। चलिए, धन्यवाद।